हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सुप्रभात। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय, जैसा आप जानते हैं, हरियाणा की पहली यूनिवर्सिटी बन चुकी है जिसने डेट शीट को रिलीज कर दिया गया है। फाइनल ईयर व सेमेस्टर वालों की जो परीक्षा होगी वो ओड इवन बेसिस के ऊपर होगी। तो इसके अंदर पूरी की पूरी डिटेल में हम बताने वाले हैं आपको वीडियो के अंदर। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें रेगुलर अपडेट्स के लिए। और अगर आपको इसके बारे में प्रोटेस्ट करना है, आपको एक मुहिम चलानी है, उसका हिस्सा बनना है, तो उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप दे रखा है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आप टैग मैंने बना के रख रखे हैं आप लोगों के लिए, वहाँ से टैग उठा के आपको ट्वीट करने हैं। वो सारी सारी प्रोसेस टेलीग्राम ग्रुप के अंदर है और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, तो उसको भी फॉलो कीजिए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। MDU में फाइनल ईयर व सेमेस्टर वालों की ओड इवन से होगी परीक्षा। उसके बाद यहाँ पे जो हेडलाइन है, डेट शीट जारी करने वाला हरियाणा की पहली यूनिवर्सिटी, केंद्रीय गाइडलाइन पर तैयार किया एसओपी, एक बेंच छोड़कर परीक्षार्थी को बैठाएंगे। उसके बाद यहाँ पे कहा गया है लानी होगी अपनी बोतल व कैलकुलेटर, इसके अंदर ये बताया गया है। इसके अलावा यहाँ पे कॉलेज और विश्वविद्यालय के स्टूडेंट की परीक्षाओं को लेकर चल रही उलझन शुक्रवार को खत्म हो गई। अब सिर्फ फाइनल ईयर व फाइनल सेमेस्टर के पढ़ रहे स्टूडेंट्स की परीक्षा होगी। डेट शीट जारी करने वाला यह प्रदेश की पहली यूनिवर्सिटी है। पहले और दूसरे वर्ष के स्टूडेंट्स को प्रमोशन दी जाएगी। अंतिम वर्ष के यूजी, पीजी, बीएड के अलावा डीडीई के लिए डेट शीट जारी कर दी गई है। यह परीक्षाएं 6 जुलाई से 25 जुलाई तक होंगी। यानी कि कहने का मतलब यहाँ पे देखो क्या है, अंतिम वर्ष के जो यूजी और पीजी और बीएड स्टूडेंट्स के अलावा इनको छोड़कर डेट जो डीडीई डिस्टेंस एजुकेशन वाले हैं उनकी डेट शीट जारी कर दी गई है भाई, ठीक है। उसके बाद है पहली बार यूजी पीजी के लिए परीक्षाएं ओड इवन फार्मूले से होंगी। MDU ने केंद्रीय गृह मंत्रालय की गाइडलाइन के आधार पर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग पेंसिल प्रोसीजर का प्लान किया है। MDU में यूजी छठे सेमेस्टर की अंग्रेजी व हिंदी की परीक्षा में एक दिन ओड रोल नंबर वाले और दूसरे दिन इवन रोल नंबर वाले परीक्षा होंगी। सिटिंग प्लान कॉलेज की वेबसाइट पर डाला जाएगा। इस फैसले का असर करीब सवा लाख स्टूडेंट्स पर होगा। इनमें नौ जिलों के स्टूडेंट्स आते हैं, रोहतक के, सोनीपत के, झज्जर के, गुरुग्राम के, फरीदाबाद के, पलवल के, मेवात के और इसके अलावा रेवाड़ी और भिवानी के कुछ कॉलेज ने कोर्स पर स्टे ले रखा है, उन्हें भी इस फैसले का फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, इसके बारे में अपनी बोतल और पानी लेके आने पड़ेंगे। इसके लिए सारे अपने मास्क वगैरह वो सारी चीज़ें अपने फॉलो करने हैं जो गवर्नमेंट्स की गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग। इसके बाद है संस्थान ने इन कोर्स की डेट शीट जारी कर दी है। तो आपने पता होगा कल आपके लगभग छियालीस अलग अलग जो आपकी कोर्सेज हैं उनकी डेट शीट जारी कर दी गई है। कोरोना पॉजिटिव नहीं दे सकेंगे पेपर। डॉक्टर सिंधु ने कहा है कि MDU की परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। एसओपी तैयार कर प्लानिंग कर ली गई है ताकि स्टूडेंट्स को सुरक्षित रखा जा सके। सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क व सैनिटाइजर अनिवार्य किया है। किसी भी कोरोना पॉजिटिव को परीक्षा देने की अनुमति नहीं है। वी एस संधू, परीक्षा नियंत्रक MDU.
ठीक है, तो ये अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। अब बहुत सारे बच्चे चिंतित हो गए होंगे इस न्यूज़ को सुन के। तो दोस्तों मैं बार बार फिर आप लोगों से कह रहा हूँ, ये जो एक उठाया गया कदम है बहुत बड़ा और बहुत भयंकर कदम हो सकता है हमारी सरकार का। बोर्ड की तरफ से जो अभी तक ये फैसला आया है उसको देखते हुए आपने देखा होगा पिछले दिनों में पांडिचेरी और उड़ीसा ऐसे राज्य हैं जिन्होंने फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को भी प्रमोट कर दिया गया है। लेकिन हरियाणा की अगर हम बात करें, कोरोना पॉजिटिव केस यहाँ पे दस हज़ार के करीब हैं और उड़ीसा की अगर हम बात करें तो वहाँ पे सिर्फ पाँच हज़ार के करीब हैं। लगभग लगभग इससे आधे केस होते हुए भी उन्होंने इस भयंकर महामारी की तरफ देखते हुए जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनको परीक्षा देने से यहाँ पे मना कर दिया है। लेकिन MDU बार बार MDU ने सबसे पहले डेट शीट जारी कर दी है और हरियाणा सरकार को बार बार संज्ञान में लाने के बावजूद भी परीक्षा को लेने के लिए अभी जो तैयारियां चल रही हैं उसको लेकर हम कह सकते हैं कि हमें अपनी तैयारियां ही कर लेनी चाहिए। लेकिन फिर भी हम आप लोगों से कहेंगे कि अभी भी मौका है सरकार को जगाने का, एक और अंतिम कोशिश की जा सकती है आप लोगों की, क्योंकि जो स्टूडेंट्स इतने लंबे सफ़र में ना ही तो प्रॉपर रोडवेज़ के व्हीकल मिलेंगे आपको, ना ही टैक्सीज मिलेंगी, लड़कियों को आने जाने में दिक्कत होगी मोस्टली सबसे ज़्यादा तो, और गर्ल्स के अलावा बॉयज़ को भी होंगे। बॉयज़ अगर पर्सनल व्हीकल से जाएंगे तो किसी के पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, किसी के पास व्हीकल नहीं है, तो बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी जो यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम्स के लिए आप लोगों की पूरी की पूरी लाइफ के ऊपर बहुत एक अच्छा इफेक्ट डाल सकती है। जैसे डिप्रेशन में चले जाते हैं कुछ स्टूडेंट्स, तो, तो इन सभी चीज़ों से बाहर निकलने के लिए हम ट्विटर के ऊपर एक मुहिम चला रहे हैं। आप मुहिम का हिस्सा बनना चाह रहे हैं तो जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। आप जितना जल्दी ज्वाइन करेंगे उतनी ही जल्दी आप लोगों के लिए हम मुहिम चलाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लेना ताकि आपको हर चीज़ की अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you, have a good day.